जय हो राधा सर्वेश्वर भगवान को जय हो भगवान को नाम मंदा ठुलो पाप बाट मक्ष्य होने उपाय अरुकेई पनी छैना तिसेली मानबली निरंतर परमात्मा को नाम लिनुपर सा जाने अंजानमा गरी का पाप कर्मा हरुपने परमात्मा को नाम ले प्रायश्चित भाहिर जानचा बनिर इसेरी भगवान को नाम को महिमा को व्याख्या गर्नोंचा अजामिल उपाख्यान बड़ा सुन्दर प्रसंग को उठान गरेरा पुर्णता दिनोंचा सुकदेवजी महामनिले अगाडी गरा मनुष्यलाई अपुले गरी को कर्मा बाटा जब अविमान प्राप्त होंचा त्यों अविमान ले मान अबलाई कहां बाटा कहां समन परियाऊँचा तिसको प्रकरण अगाडी बढ़न गरिये गोचा शाजन अविमान मानम को सवी वंदा ठुलो सत्रु हो संतहरले बन्नो भैगोचा तिमीर गयो रभी देखेके मोह गयो गुरुग्यान कियो करायो सब गयो जब आयो अविमान शुर्या उदाय भाय पचे व्यानी पका शुर्या उदाय भाय पचे अंदकार विस्तारी विस्तारी नष्ट होदेई दान्छा अनि गुरु द्वारा ज्यान प्राप्त गरिपचे मोह माया रूपी बंधन हे रूपनी विस्तारी विस्तारी नष्ट होदेई दान्छा क cambio को पुछ स्लिभ बन्द जव उल्लीग घरीको कर्म बाट ऊश्लाई अविमान आयो भने में उल्ली घरेको कर्म पन进 विस्थारे विस्थारे नुस्ट प्राया हहिए में जाँचा चारा समाप्त भहिर जानचा टेसेली मानवले अविमान कैलीपनी गरन भहना मानवले मात्रे होईना देवता हरुमा पणी तेस्त अविमान हरो थिये एक दिन गो कुरा इंद्रा स्वर्ग का राजा इंद्र शिंगा संम बश्य दन भहिगो त्यो अफसरा हरो नित्य गरी रहे का थे गंदर्व हरो मिठा भजन हरो गान हरो गरी रहे का थे गाना बजाना चली रहे को तियो तित्ती खेरे गुरू ब्रियस्पती आई पुण भाईचा देवतार का गुरू ब्रियस्पति आये को देखे इंडरले तर पनी देखे रे पनी अंदेखा जस्तो गरे किना कि अब गुरू ला इता उठेरा सम्मान गरनों परे उठेरा जान दा इता नाजगान को आनंदता समाप्ता होने वो फेरे आये ना तिसे इंडरले भरे गायरा डोगोंला प्रणाम गरोंला गुरू आउनोबो गते बस्ते गरनोंचा बने गुरू ब्रियस्पति निके बेर उब्धिनो भयो तर इंडरले देखे रे पनी अंदेखा गरे पछे गुरु ले विचार गर नुबो अब इंद्रलाई अभिमान को घडा निक्कै भधिये जस्तो छा इंद्रको बन्ने गुरा विचार गरेर गुरु गैर आपना अश्रम्म अभश्रन लागनुब बरे भजन आदी कर्म नित्या आदी सवै पुर्ण बहे पचे इंद्रलाई थाबो की गुरु रिशाउन वो बन्ने गुरा पहिला लीन पठाए गुरु लाई अपना सेवक्यरु गुरु नुआ आए पचे स्वयम गये एंद्र गईर प्रणाम गरे गुरु मबाट भुल भयो मलाई छमा दिनो हला गुरु ले बन्नोबो मौ आए को तिमी ले देखे वई न बन्दत देखे रपनी तिमी ले बशों सुद्धापनी भने उन मलाई तिमी एकदम नाजगानमा मस्त को आयो को गायो मतलब चैना गुरियस्त को धर्म तेईव इंद्र तिम्रो तेशेले मौ तिमी बाटमा प्रसन्न छोईना रम तिम्रा घरको यजमानी कर्मा आज़ देखे परित्याक गर्षु मावनेर गुरु ब्रियस्पतिलेवा तिम्रा घरमा अब कुनीपनी कर्म कंडगर आउना मा आउने वाला च्वेनर मा तिमेर देवतागो गुरु बाटमा निकलिना चाहंचो मा छोडना चाहंचो तिम्रे इंद्र ले भले अब अभिमानत चन्देव इंद्र को इंद्र श्चन्ना मन्मने विचार गरे तबैन अबहर के तबए जस्ता गुरुता कति कति संचार मालाने इंद्र ले गुरुता कति कति इंद्र गै गैर विचार गरी अवा गुरु ले छोड़े पजिदा गुरु ता चाईयो संकट आउँँछा आप बिपतमा गुरु बिनांता चलेना कांद कर्म कांड गर्णु परशा के इने के इता गर्णु परने होंचा गुरु को आवश्यक्ता परें अब कल्ला गुरु बनाऊं देवताहर को यह बैठक बाश्यो। देवताहर ले सुनेगा रशन होने ले भने की एक जनदा त्वस्टा प्रजापती नाम गर्णीएका प्रजापती होनोंजा वहां का छोरा होनोंजा जसको नाम हो विश्वरूप वहां सारे विद्वान होनोंजा रे वहां कर्मकांडी पनी होनोंजा रे तरह भात्पती कर्मकांड गराउन जानो होनना अरे तरह वहांलाई प्रसन गराएरा ल्याउना सक्य वने हमरो कायम होंचा वने ठिक ही सतेशवने जावने देवताहरले पठाए इंद्रश स्वयम गए गईर विश्च दोप्लाई प्रार्थनागरी प्रार्थनागरदा वाले वन्न वो मो कर्म कंड अचल मयले गर्ण छड़े कर्मकंड विद्या यदि सई तरिकाले गरना सकेना गराउना सकेना वने तेले आपहिला हाने नक्षाने पक्षा कर्मकंड विशय राम्र विशय हो तर तेसको बिदी नपुर्याई कना गर्योगने गरने र गराउने दुईतेला हाने नक्षाने पक्षा तेसे ही कारण ले मा यो खर्मकांड गर दीना गराऊंदीना वन्ना इंद्र ले बन्नवा गुरुदेव मा हजोला इसानो तिनो ब्यक्ति का घरमा यजमानी गरना बनी रहे को छोईना मा स्वर्ग को राजाई तो बैला हमी देवतागो गुरु बनाऊना जान्चा उच्चा पात उच्चा सम्मान्तिना जान्चा वानी तो यग्या निरंतर गरी रहनो परचा अजुले हमरो शक्ती प्रवर्दन का लागी इंद्र ले बने विश्य रूपले बन्नवो छिकेशा तर मलाई कर्मकांडमा तिती शारोच्चा आशोची छैन तर बनी अवा हजुरेले बन्नोंच आगरागर्नोंच शोयम देवराध इंद्रले आयरवले मो अवश्यमेव तयार्चव लेर गई यग्या प्रारम्म गरावनुब गुरु ले यग्या चलनला लाग्यो यग्यमा नारण कवच को दिक्ष्या प्रदान गर्न भोविश्चरू गुरु ले इंद्रलाई नारण कवच जो भागवत को सस्टशकंद को आठ अध्यायमा बढ़न करियेको चा नारण कवच भगवान को नाम को कवच जो शरी जाडवाट बचन हमी जागेट लगाऊँचाओं सवीटर लगाऊँचाओं तेस ते शरीर लाई शरीर के आधी ब्यादी लाई हर प्रकार ले नश्च गरन का लागी सवेई बचाऊँचा लागी भगवान को नाम को कवच प्राण गरीण चा त्यो बिदी छा इड़ यो नारें कवज को दिक्ष्या प्रदान गर्नवाई हरिर विदध्यान्मम सर्वरक्ष्यां निस्तांगरि पदम पतगेंद्र प्रिष्टे दरारि चर्मा शिकदी सुचाप पासांद दानुस्ट गुणोस्ट बाहो हरिर विदध्यान्मम सर्वरक्ष्यां भगवान हरिले मलाई सर्वरकारले हर प्रकारले रक्ष्या गर्नो अनि निस्तांगरि पदम पतगेंद्र प्रिष्टे मेरा उने परब्रम्म पर जुन भगवान गरुड का प्रिष्ट भागमा बशेर अबिचरण गर्नोंच ती भगवान ले मेरो रक्ष्या गर्नों से अनी दरारी चर्मा शिग देश चाप रती चाप भनेगो बाण आदी धरन गर्नों हुने परब्रम्म परमात्माले मेरा शरीर को रक्ष्या गर्नों से अनी पासंद दानस्ट गुनस्ट बाहो र अस्ट भुजाले युक्त हुनो भहे का परब्रम्म परमात्मा भगवान ले मेरो हाथ को मेरो बाहु को रक्ष्या गर्नों से ठीनि भगवान को नाम द्वारा सारा अंग अप्रत्यंग को रक्ष्यागरने जचलाई नारण कवच बने र वने इनचाँ दिक्ष्या तेनों भयो गयो युओ नारण कवचलाई व्यान बेलुगा कसेईली पाड गर्श अनि यो नारण कवचलाई ची शुरिय ग्रहन चंद्र ग्रहन लागे का बेलामा भोज पत्रमा लेखेर यसलाई बुटी बनायर कसाई ले धारण गर्ष विदिवत पुजा गरेर भने इले की होंचा थासर अभ्यान ब्यलुका पाठ मत्री गर्नाले पनी यन्नो भयम ग्रहे भ्यो भूद केतु ब्यो निप्य एवचा सरी श्रिपेप्य दम्ष्रिब्यो भूते ब्यो होप्य एववा मन्चेला लागने ग्रहेरो राहू केतु संकटा आदी साड़े साती अड़या इजती ग्रहेरो को दोस्चा त्यो सबी निवारण भाईर जांचा तुला तुला संकट निवारण भाईर जांचा अनि भूत्प्रेत पिशाच को डर होदैना तुला घरमा भ्यान भेलुगा नारण कवज को पाठ होँच वने त्यो घरमा भूत्प्रेत को डर होदैना अनि ग्रहेरो नष्ट वहेर जांचा न ग्रह संती वहेर जांचा ग्रह दोस्च निवारण होँचा सबई कुरा अनि भोत्प्रे टुना मुना जादू जेचानी तो सबई कशेई लेपनी कशेई को केईपनी लागदेईना यो बंत्र भंदा नारण कवच भंदा उत्तम अरु केईपनी चायना और व्याद आदी को भया होदेईना जीव जन्तु को भया होदेईना जल्ले यो नारण कवच भंदा आदारण गर्ष भंदेई तेस्तो दिप्य चया तेव दिक्षया प्रदान करनो वो विश्वरूपले इंडर लाए अनि यग्या चल्देः थियो सजन यग्या यजमान बनेर इंडर बस्तन भात्य विश्वरूप गुरूले इंडराय स्वाहा बनेर अवन करनोंच अनि देवताग्व नाम लिदागेरी अग्नै स्वाहा इदम अग्नै नममा आगणिए देवता गवा नाम अन्यदेवताग नाम ये उच्यच्चारत करेर श्वाहा करनांद। पर भीन नवा पकार क्षिमा ज्चारत करेड़ी करणिच अब मोखेगा न आगता हonos्टत आपक्षारत करूप्रास स्थारत करें। धगोरुब में अपर रोगर्य भाष प्छिव भाष रा मुंगे काल गायरं आपसी अपा कि होगोर्ट को एभाल तो cutting CP कि जला बंगे सब्सक्राठी है टेय को सब्सक्राभर नहों सब्सक्राठी हुँ कि आपसी शर्य की लिऎ मुझे निग्चा üzव्रे कि चरी थे निए दानव कुल की थे नोनी एक दिन दई तेहर ले अपकाई रहा भने जन आपना भाण्जा लाई विश्वरूप्ता भाण्जा होनो भाण्जा तो पहले ता चारी तेरा गर यग्यगराई रहन होंचा हामी ता यग्या गराउंदाउना कोई आउदाई ना ठुला ठुला रिशी आमाई संगा आउना मानदाई ना आमी ता दुरबल भाई सकेऊं तो पहले नियसो कोईले काई महुका मिलारा भाण्जा आमरा नाम्म अपनी यसो हवन दिनो हला आमे पर लाई पनी अलिकति सक्ति मावली को रख्ष्याकर नौशिए अजंळे अब्वा आमरा अरू कोई जया ना बने चा नेगे अब मावली लाईता बचाउन पर्योंने था आई न मावली ता जयले भनी प्रिया होंचे अवा मावली नी नाशीये वने तफे री दुशाई मा आ जानो तिकलाऊना अरुब्यलापनी जाना मनलाग वने का जानो गारोचाधी मावली को रक्ष्यात गर्णों परश मैले भनेरा मावली हयर को सक्ति बढबना का लगे डई त्यहर का नाम बने हवन करना धालनों भयेछा हवन दिना धाले पचे इंद्रा ले शुने तेने शत्रु को बिनास का लागे मैले यग्या गरागो तपईला गुरू अब तपैं उल्टे इती सत्रु को बल लाई बड़ाउन गा लागी तपैं हवन करदें उनंज इंद्र रिशाउन वो तुरुंत इंद्र ले खडग द्वारा विश्चरुप गुरु को शीरला छेदन करदें वो तिनोटा शीर्थिये विश्चरुप गाई शीर्चेदन वह गुरु हत्या वहो ब्रह्म हत्याले आक्रमन गरिन इंद्र लाई इंद्र गैर तलाव भित्र पशेर कमल का ब्रिक्षय का डाँठ का प्वाल भित्र पशेर बशे इंद्र है नौ बर्शों बर्श समन इंद्र तेशरी भागे अव राजा नवय पची दैतेहर को चाप बढ़न लागयो स्वर्गम अव क्ये गरने ब्रह्म हत्या बाट हैमरा राजालाइक बचावने उपाय के छा बंध अव यव तेई उपाय छा क्ये छ बंध यो ब्रह्म हत्या को पापलाई कसे ले स्विकार गरी दिये ग्रहन गरी दिये भने इंद्रप्प तेव ब्रह्म हत्या को पाप बाट मुक्त हुन्चन नवा उपाय छाई ना तेती भनी शगे पस्षाद अवक्ये गरनेता कुल्लाई प्रार्थना गरने सभेलाई भन्दई भन्दई गए ब्रह्मा अत्यागो पाप अलिकती स्विकार गर्दिन पर्यों हमरा राजाला मुक्त गर्दिन पर्यों बन्दई देवता हिंड़े गए जादा खेरी पईलो कुडा प्रिथिवी माताले बन्दई भन्दई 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 जुन प्रिथिवी उशर भोमी होंचा उशर भोमी बनेगो शेतो भोमी जाँ जहार पात उम्रिदैन सेतो भोमी होंचा तेस्तो भोमी बनेगो ब्रह्म हत्याको पाप भायको भोमी मानिन चा तेसलाए तेस्ता ठाउमा कईले घर बनावनो होदैना प्रिथिवीलाई अश्यरवाद डिनावस्ती होदैना किने कि त्यों ब्रह्म हत्या को प्रतीक हो अनी प्रिथिवीलाई अशिर्वाद दिनोवो इंद्रले बर्दान दिनोवो कस्तो बंद तिमी मां मान भेरले तिमी लाए खणने छन खाडल बनावने छन तर तिमी तिम्रो त्यो खाडल विस्तारे विस्तारे आपैं पूरिंदाई जाने छा बने दा बर्दान दिनोवो खातरू पेण जैली पणिल पुल्ण होने से कुनैं पोखरी कसाईले खण्यो बने ये पोखरी बर्जयनी ताष्टै गरेन अमे आभ़ा भर और पूरिंदाई पुरिंदाई पुरिंदै पुरिंदाई कांवर बर केले आयर पुरिंच थाजए न तौर आभ़ा भर इंचा क lawsuit यो इंद्रा ले दिये को बारदान हो जान्य आप है पुर्ण अनि और को पल ले स्विकार गर ला ता बन्द और मात अहर ले स्विकार गर दीन मार अधेht нес। तिसे ले वाँ ले बन्वा हमी यह उटा भाग स्विकार गर दिन सों प्रम्म हत्यागोगा तो क्यो हो बन्दा माशी माशी प्रदिश्यते आमा हर लाई मैना मैना दिन माशिक धर्म होने गर्दशा तो नी प्रम्म हत्यागो प्रतिक हो आणी माताहरले स्विकार गरीपच्छी इंदले बरदान के नवा माताहरलाइध तपंचिरों में कामना कमशक्टी चाच्षत प्रबरदन भई रहनेचा कहीली पनी कम होनेच यहिना आणा माताहर में सहावस्हिंद आन्ठ शक्टी अदिक रही रहनेचा वनेद ह बरदान तेन वो इंद्रा लेनाच माता है रुमा सहाश्वक्ति पितामा बंदा छो गुना ज्यादा होने करचा छो गुना ज्यादा सहाश्वक्ति हिम्मत आठ आमा है रुमा होचा तो इंद्रा ले दिये को बरदान हो रेनाच अनि तेश पशाद अरको कल ले स्विकार गरला बंदा ब्रिक्षा ले स्विकार गर देनुग। ब्रिक्षे मां जो चोप आऊंचा नी ब्रिक्षे को चोप बने को ब्रह्म हत्या को शरोप ब्रिक्षे को चोप कहले पनी खाना हो दैना छोप ग्रहंड करना हो दयाईना कि ब्रह्मोध्या प्रतिक हो अनी आशिर्वात दिनोबो कि तिमी लाई जहा बाट काटनेशन मानवले तेह बाट पलाउने साथãy मिलने अशिर्वात दिनोबो जुन ब्रिक्षय मा चोप आउंशा निवे चोप आखो ब्रिक्षय जां काटो ती मुना पलाउन ठालिया तरह चोप नाउने ब्रिक्षय कहले पनी पलाउं दैना तो इंद्र ले दियेगो बर्दान भरण अनि तेस्पश्द अरको बर्दान कले स्विकार गरला बंदा जले प्राप जल देवताले स्विकार गार्ण भाव पानी ले पानी मा जो फीज आउंशनी जो पानी को फीज भने को ब्रह्मा अत्या को सब्सक्राइब पानी को फीज खायो बने रोग लाक्षण पानी को फीज गईले खाना हो देना कोका कोला खायो बंदा जन के उंजा उंज बने रव साथ दे चाहिए तर गर्मी लागे बजी क्वका क्वला फेंठा है वाधी बिक्षण दिक्षण थम्सा परे केके हो केके आचलता जन्चार आज त्यां यस्तो अल्कुल हाले को हुँचा सजन यसित पदार्ध तो खोलने बित्तिके फीज बने रे निकलेंचानी ची जहरो कईले ग्रहणडगार्न होने ना पानी को फीज बने को सबी बन्दा ठुलो पापकरमा अनि पानी लाइ बर्दान दिये इंड्रले क्वस्तो बर्दान बन्दा तिमी निरंतर भरी रहने छो कुवामा इनारमा पानी जती उगाया उती बरी नचा पहले खाले ओने उन् यह बन्दाले पानी निरंतर भारी रहने छो कशी कशी साधू संतले बन्दा कल्यूगमा तिमी घर घर मां भिकने चाओ वनेरे पारदान दिये बाया ज़ा खलूग मा गार गार मा अप निने ऍचिने हुँ तिम रो हैं, इनो अनुटी ने एनुट है , मैन्म E नुटी अनुटे भलाई भर अनुके 12-25 सुट्य ख्राउनके 12-35 सब्स्व抖क सुनट हरू जूग समय भल्षु सुन थो बिखने जो दिम्रो प्रदार वाशा रामरो होने चा अशेर वाद देन वाज चार जाना ले शेरी ब्रह्म हत्यागो पाप ला श्विकार गर दिनो भो इंद्र ब्रह्म हत्यागो पाप बाठा मुक्ता होना भैयो मुक्त भैस्यके वसी इंद्रा आउनों भयो एता विश्वरूप का पिता त्वस्टा प्रजापति ले बन्मा विचाद गर्नों मेरो छोरालाई तो इंद्राले मारी दियो बने अवमे इल्लाई बनी कहीज न कही गर्श हो बने रहेर यग्या प्रारमबगरन वो तष्टा प्रजापति ले यग्या घर्ना लाग्नों वो यग्या गर्दा गर्दै बड़ा कुरोद आया गुतِّयू इंड्रा लाई मारने वाला इंड्रको शत्रु जन्मयोश्वन्ने भावना लियर संकल्ब गरेड यग्य गर्दै हुन उन्द्यो तर धेर रिशुटे का कारण ले गर्दा शब्दमा भेद भायचा सजन शब्द का भेद हुन्जन सब्द उचारण गर्द रश्वा दिर्गार प्लूताश्वर हुँचन तिन प्रकार का स्वरोड हुँचन तर मध्यम्श्वर लाई उचारण गर्ण परने मा उत्तम्श्वर लाई वाहले उचारण गर्ण वहो पुत्र जन्मयो अग्नि कुंडवाट प्रकड भयो सजन ब्रित्राशुर नामगरिये को दैत्य प्रकट भयो जसको नाम धियो ब्रित्राशुर दैत्य प्रकट भयो ब्रित्राशुर ला आज्या दिन बो तष्चाले जाओ गई रह इंद्र को बद गरे राव भने राज्या दिनो गई बित्राश्वर युद्ध मैदानमा गई सजन देवताहरू पनी युद्ध मैदानमा आये दै तेर देवतागो युद्ध भयो तर आज देवताहर ले युद्ध जितना धाव धाव परयो देवताहर ले शके ना देवताहरू भागरे भाग भाग भाई ब्रित्राशुर्ले युद्ध मैदान मा इस्तो तमासा मचाई देवताहरू लाईद उठाउदे फ्याकते देवताहरू भाई भीद भाई अब ब्रित्राशुर्लाई बद गर्ना नसके बशे देवताहरू भगवान नारेण का शरण में गई प्रभो अब हमेला हजोले बचावन पर्यों भगवान ले बन्नवो मत तिमेला बचावन सक्तिना बन्नों कल्ले बचावला प्रभो बंद तिमेरू गलती गरशो बार बार मैंले बार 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 बचावन तिमेला बंद प्रभो आमरो सहारा तपै ने तो अरु कोई छैना बंद तेशो बने ठीकाई छा आपा सहारा मलाय अंतिम माने का जाओ ता अब क्या गार्न मैले मा बचाओन सक्तिना तर उपाय बताई दिन छो बंद कस्तो उपाय बंद तपै तो तिमेरो जाओ कहा बंद एक जना ददीची नाम गरिये का रिशी तपश्या गरेद बस्तुन भाईगो छा ती ददीची रिशी के धर्म पत्नी माता पनी होनोंचा आपनी पत्नी जसको नाम ओशुबर चा आज तिमेरो वहां जाओ रदीची रिशी संग तिमेर ले प्रार्थना गरनों रदीची रिशी ले मनायों वहां खुशी भायर आपनों प्राण त्याक गरेर ददीची रिशी ले आपनों सरीर को हड़ी तिमेर ले प्रदान गरनों भयो बने त्यों ददीची का हड्डी बाट मात्रे बृत्रा शुरुको मृत्यु सम्भव चा नवा अरु कुरेंपनी उपाये चाई भगवा नारेणले भने बशे सारा देवताहरु ने मिचार्गरी अवा हम्रों उपाय एवड़े रहे चा संपूर्ण देवताहरु व्यन व्यने को समयमा ददीती रिशी का आस्रम्म पगी ददीती रिशी वित्र भशेर भगवान को पुझा अर्चना गरदे हुनुंत्य सजन तेई पुझा कोक्षय मानी शारा इंद्रादी देवताहरु पगे गैर ददीती रिशीलाई का पाव मा धुके र इंद्र ले प्रणाम गर्नमों सवय देवताहर ले प्रणाम गरे ददीती रिशीले हाथ जोडे र भन्नमों ओहो मेरो अहो भाग्या आजा हामी ग्रियस्ति को अहो भाग्या देवताहरू शाक्षाद मेरा कुटियामा पवित्र बनाऊना आई दिन वो आजा मा धन्य माई मा स्वागत गर्शो हजुरेलाई स्वागतम स्वागतम आशन ग्रहन गर्णो सबी जना बन्नवो सबी देवताहरलाई आशन को वेवस्ता गरियो बस्वनो बो सबी जना अनि हजुरेर यसेरी ब्यान म्याने अचानक मेरा कुटियामा आउनुको कारण देवताहरले भने पईलो कुरा प्रस्ताव राखन भन्दा पईली आपनो कमजूरी बताए देवताहरले उने ले भने गुरुदेव ननुश्वार्थ परोलोको नबेदा परसंकटमो गुरुदेव बस्तम स्वार्थी मान्चेले श्वार्थी ब्यक्तिले आपनो स्वार्थ पूर्ण गर्न तत्पर ब्यक्तिले अरका को दुखा कईले पनी देखतो रही ना रशा अरका को पीडा देखता ही ना श्वार्थी ले उल्लाई केवल अरकालाई दुखा दीर भाई पनी आपनो श्वार्थ पूरा गर्णों ने उसको पलम लक्ष्य होंदो रहे चा आजा हमी पनी तिस्तेई अपनो श्वार्थ पूरा गर्ण का लागे अजुर का शरण मा आयका छओं मनेरा अखा भरी आंशु बनाएरा देवताहर ले बने ददीचे रिशीले बन्नवो कूरा नगमाई कन प्रष्ण बलनो सजरेरो क्ये चानों समबाठ बन्दा गुर्देव यवटा ब्रितरासुर नामगर्यको दैट्यले अत्यचार मचायक उषा त्यों अत्यचार का कारणले गर्दा हमी तरही तराही भहेका छओं वस्फी गर्दा दीलला हमारना शके नों बद गरनना सके नों आपनो सरीर हामी एरलाए प्रदान गरन परे। प्राण त्यागेरा अजुर ले बचंदिनोपर्यो मेरो शरीर अबत्य मेरगो हातमा मैं स्वंपिन्छु मो प्राण त्याक्षू बने रहे हजुर ले भने पसे अनि हजुर का शरीर बाट हड़ी निकाले र तेस बाट बनिये को अस्त्रले मैत्रे ब्रित्रा सुर्को मृत्यु होने बराये छा तेती भने पछे ददेची रिशी प्रसन्ना होनो बोर्शाजर खुशी होनो मृ शक्का हांश्नबो बन्योंच हे देवत आहो म धन्य भाई आजया किन बन्य यो शरीत मर्ने नि होने आखेरी मैं आजया हो चाए बोली हो चाए दुचार बरसा पछाड़ी होसा दुचार बरसा पछाड़ी होसा भने नि मरे को शरीर ले पनी कशेई को जीवन को उधार गर सा कल्यांट गर चे वने यमंद अठुलो परुपकार अरुके होना सक्षा दूइचार बर्ष पचाडी मर्थे वोला आज अगाडी नी प्राण त्यागना परला क्ये वोला आरा दूइचार बर्ष में उन्चाजी के कोई आयारा आथो तचाड रा मचाड चिंता टेंशन लिदाई बसने न हो अरुतुक्त केई जाई न अगे बांचेरा गर्णोंची शाके अरुत केई छाई न तेसे ले दूइचार बर्ष पचाडी मर्यला तर आज मर्दा येजी कशी को यो शरीर ले काम दिन्चा परुपकार होंचा पुण्य को काम होंचा बने ध्यामंदा ठुलो मेरो अहो भाग्या अरुक्य होना सक्षरा मत यार सो किने की शरीर का तिन्टा अवस्ता होंचान क्रिमी बिट भस्म संग्य कहा हमरो शरीर मरे को कशै ले देखियो भने लगे र चिता बनाए र जलाई दिन्चन जलाई भने खरानी शरीर को योड़ा अनि कशै ले देखे ना प्राणी ले देखे बने ती प्राणी एर ले हमरो शरीर को मम्स खायर बिष्टा बनाए र त्यागे दिन्चन बिष्टा होंचा पईलो खरानी अदगो बिष्टा अनि प्राणी ले पनी देखे नन मने बिष्टारे बिष्टारे यो शरीर मा कीरा परनधाल जन और कीराले खादा खादे शकें जा किता कीरो हुँँचा किता प्राणी ले बिष्टा बना रत्यागे दिन जन या तक खरानी हुँचा शरीर का त इने तिन्ता अवस्ता देखी अर्गो अवस्ताई चाहिए ना बने मेरो शरीर काम लाक्षा या दी बने मा अवस्य संपिन्च वाजुरेलाई अवस्य दिन्च तर एवडा कुरा देवता हो मेरी पत्नी ला योकुरा नसनावन होलाई रह्मो येस्तो समय मा अवस्य प्राण त्याक देशो कि मेरी पत्नी ये तिखेला गर्भ वती छन्ट नेरी पत्नी का गर्भ मा संतान च होती ये आमरों संतान मेरी पत्नी लाई न सुनाई कना तपहले सुद्मों अवा प्राण त्यक्षु केई बेरमा अजो ले सुटुक कली रा जानो होला रा आपनो काम बनावनो होला दजी ची रिशी ले बननो है तेत्ती खेड़े दजी ची रिशी की पत्नी सुबर्चा ब्यान उठेड़ा न्वैद्वै गरेड़ा बैर निक्रीड़ा तुलसाका मोठमा गईड़ा तुलसीलाई जल अरपण गरनो भो शुर्यला अर्गय दिनो भो अनि शुर्यला अर्गय गरिश्च के पची जैली पनी आएरा आपना पतिलाई प्रणाम गरनो होंत्यों पाउमा जुकेर प्रणाम गरनो होंत्यों पतिलाई प्रणाम गरनो होंत्यों पतिलाई प्रणाम गरनो भनेर जवा आउनो भो आईरे हिर्दात इन्रादी देवताहर सभी जनां पशेकाशन पती का समेपमा अगीने कुराकानी भाईशकेगो छा गैरा आपना पतीलाई पईला प्रणाम गर्नभो संपुर्णा देवताहरलाई प्रणाम गर्नभो मातास्स्वर्ण चाले डदी ची रिषिले भन्नभो देवी हेरना हमरो कत्रो अहो भाग्या आजा सारा देवताहर हमरा कुटिया में आउनो भाइचा आजा यता हमी ग्रियस्ति का लागी यामनना ठुलो अहो भाग्या अरु केईपने होना सकते ना और बल्ला बल्ला आउनु भैगा देवताहरलाई केईने केता क्फायर पठाउनु परच अतिति श्यवा हमिले गर्न परच देवे जाओ गईर केईने के लियराऊ बनाईरा बनेरा ददिची रिशी ले बन्नवो मैं अताले बन्नवो यो हम्रो अव भाग्याओ मा अवश्यल यहूँचो अजर बनेरा भित्र भोजनालाई मा गईरा प्रचाद बनाऊना लाग्मो देवताहलाई अर पणगरना बनेरा अब मा प्राण त्याग देशो तबहले मेरो शरीर को हट्टी लेरा जानो भोला बनेरा आशन लगाएर पसेरा प्राणयम गरन भयो ददिची रिशीले प्राणेम गरेर अनी नावी प्रदेश बाट मुलाधार चक्र बाट प्राण लाई मथी मथी तांदे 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 ब्रम्मरंद्रमा प्राण बायुलाई लगेर तुरुंते तित्ति खिरे ब्रम्मरंद्र बाट प्राण लाई परित्यागर्दिन बोद्ध प्रणंत वने वित्तिकई देवताहरले ददीची रिशीको शरीर लाई हतियार द्वारा छेदन गरदेई शरीर बाट हड़ी निकाले हड़ी निकालेर लीर देवताहरू आश्रम बाट बाईर निकनिदै थिये माता शुबर चाले प्रशाद बनायर लियर तुपलुका आई पुगदा इस्चो दोईला बाट भित्रहरदा देवताहरो त्यों हड़ी लियर बाईर निकलिदै शन पतीले अगी प्राण त्यागी शक्न भाईको छा त्यों देखने बित्रिके प्रशाद को थाली बईमा जर्यों सजन बड़ा ठुलो संकट पर्यों चोट पर्यों माता शुबर चालाई गर्वमा शंतांचा गर्ववती हुनोंचा उता पतीले प्राण त्या गर्णोंगोंच देवताहर को त्यों कर्म देखेरा माता शुबर चालाई बड़ा करोद आयो हे देवताहो तिमेरू कती श्वार्थी रचव बनने गुरा आज महीले चाल पाया तिमेर ले मा श्राप दिन छो मेरा गर्वमा शंतान भई का वेला तिमेर ले मेरा पतीलाई प्राण त्याग गर्णा बध्य गरायो मा तिमेर ले श्राप दिन छो जसे दी मेरा पती ले संतान को मुख देखना पाउनु भैना तेसे गरी तिमेर ले जीवन मा आपना संतान को मुख कईले देखने चाईना तिमेर का संतान होने चाईना निसंतान होने चाऊ तिमेर उवने रहा माता सुःबर चाले श्राप्तिन भयो सजन देवताहरु लए तेसेले देवताहर का च्वराःः कोई पणी भाए ने ने जensing भाए ने उनेर का अम्ष आदी पृधिवी दल्मा भाए तरव शयम उनेर का च्वराःःः देवता का कोई पणी भाए ने तेतिशकोटी देवता, तेतिशकोटी नी चाना आजय पनी, त्यामन्दा बढ़े ना, संतान भगा बढ़े ना, जेति नी चाना, श्राप दिनवे, देवता हरुता हड़ी लियर गय, उता माता शुवर चाले, आपना पती प्राण त्याग करी को देखता, त्यमन्दा पतिदेव कस्तो दुरबाग्या मेरो अजुले प्राण एती चाणु त्यागनु होंच भन्ने मलाई थातियाना संतान जन मिला संतान को मुग हैरे रहा हम्रों संतान ले दागबती दियला पछी गई रहा दस्गात्र गरी दियला कत्र आशा मेरा जीवनमा मेरो इच्छा आज हजुले प्राण त्यागे रहा सारा मेरो इच्छा नहीं हनन गर दिन भूपति देव आज दैवलाई पकार दे दुन हंचा विचरी देरे बेर अव कोई छही न साहरा एक आहे का लीर जानों भयोस नदी का किनार मा आपनों पतिको मृत शरीला लीर गई रहा चिता बनाए रहा अवा मैले पनी बांचे रहा क्या गरनों अवा मपनी प्राण त्याक्षो अवा पतिका सात्मा स्थी अनि गईर चिता बनाए रहा पतिको शीरलाई आपना काखमा राखे रहा स्वयम आभूपनी चितामा बसे रहा दागबति स्वयम आभैले दिना लागनों भय गत्यों जित्ति खेरे अकाश मानी भयों ये दिशी पतनी ये माता शुवरजा गरवम संतान भयगा बेला में सत जानों हो दैना तो सती प्रथा वैना तो कर्म गर्नों हो दैना दुईता शरीर एकई चोटी जलावनों हो दैना पहला गरव को संतान लाई सकुषल बाईर दनमा दिनोहोस बनेर आखास बाणी भयों ते तिक्षेरा कि माता हता रता चिता बाटतल और लियेरा छेव में जान ता एवडा पेपलको ब्रिक्षे रहे सَّसम त्विपलको ब्रिख्य मनी बशे रा तिखो एवटा धारीलों धोंगो लियेरा त्विईभ दोंगाली आपनों पेटलाई चिर्ण भयों लाई पेटलाई चिरेरा तो गर्वस्त शिशुलाई आपनो पुत्र श्वरालाई गर्ववाट निकालनो भाए गर्ववाट जिकेरा अनि आफुले लगाई को जो पटुका थियो तो पटुकालाई पिपल का ब्रिक्ष्य माथी छुण्नी आए रा कोकुरो जही बनाए रा तो गर्वस्त शिशुलाई सुताई दिन भायो दिया अनि रिदाई मा लगाई रोनों होंचा पुत्र तिमी कती अभागी होकी मो आमा अभागी नी होकी तिमीलाई जन्मत दिया महिले तर तिमीलाई पालन पोषण गर्न महिले सकी नावा किने कि मेरा पती ले प्राण त्यागन भाषा तिमरा पिताले पत्र अभा मो बनी तिमरा पिताश्णले सती जाने शो अभा मा तिमरो पालन पोषण गरी रमा बसना सकती ना मो अब याँ बाट जाना चाहां सो पत्र तिमी रामनेरी बसनो बनेर भर्कर जन्मी को संतान ले तिमी सुताई देर शिवर चा जाना कोद नोंच त्यो बालक रुणच सजन बालक रुणच आमा को मन हो चिया चिया भाई को च बालक रुणच आहिरा फ्यूटाइरय को ख्रावाट रुणच नो बburgerी रुणच आहिरे चर्णी को घी चॉर्कर जन्मी को शंतान ले तू अनि भेड़ी मन थामेरा शिदाऊन हो चाहिरी उठीरया भेड़ी जाना हुणच पर पर जांदा फेरी मन मान दईना दवडे राए रा फेरी उठाए रिदाइमा लगाऊने उन्चा बाबू तिमी यही शुतनों खुशी रहनों शिर्मा हाथ राखे राशिरवाद किनोंचा अनि बन का देवी देवताहारलाए प्रार्थाना गरनवा हाथ जोडे रहे यो बन ब्राली सिने भsi में नाधि देवता द्रिश्य अद्रिश्य रूपमा रहने हे देवताहों तब पहेले मेरो छोराको रक्ष्यागरनवाला है यही परमात्मा मेरो पति प्रता धर्ममा कुने खोट चायन यदी बने मेरा पति को मेरे शेवा गरेकिचो देवताक्व अरधान मेरे गरेकिचो यदी बने मेरो छोरालाई त्यों पुर्ण्य का प्रभावले केई पनी नहोश दिर्ग जीवी बनोश मेरो संतान मा यही चाहन्चों बनेर संपुर्ण देवी देवताहरो लाई आपनों पुत्र जिम्मा लगाएर माता शुबर्चा तेहां बाट प्रस्तान दर्नाँच जानवो रुदै रुदै पचाडी हेर्दै जानवांचा छोरो रोएको आवाद संदै पस्तो भायोला ते तिखेरती आमा को रिदैशा जान गैरा आपना पती का चितामा गैरा पती को शिरलाई आपना काखामा राखेरा दाजबती दिनोंचा स्वयम आपने हाता ले पती का सातमा वाले परी मक्ष्य प्राप्ति करनावाई तिने बालक लाई स्वर्ग का राजा इंद्र ले आए रा आपनो तरजनी अमलो चोर अमलो जसले हमी भन्छों इंद्र का चोर अमला वाट अम्रित को बर्षा होंचा त्यों अम्रित को चुशाए रा इंद्र ले त्यों बालक को रक्षा गर्नवाईव सजर्ण प電वालक और गर्णदें बढ़ते गए तिने डदीची रिशीद शुवर्चा का पुत्र पिपलाद का नाम ले विख्यातो नोमा पिपलाद भनेगो आदी शास्त्र हर को अध्यन गरेदा वाले विचार गर्णबो मैं ले मेरा मेरी आमा का गर्बमाई महोदे खेरे पिता को पनी दर्शन पाईना आमा को पनी दर्शन भाईना जन्मिदे खेरे माता पिता ले छोड़े रजानबो मलाई यो कारण के हो के कारण ले इस्तो वो भने दा जोती शास्त्र द्वारा हर दा साड़े साती सनी ले ग्रस्त गरे को रहे चाते दिख्या साड़े साती सनी का कारण ले गर दा इस्तो भाई को रसा वाले तपश्या गर्ण भयो उने तपश्या गरिर वो भलिनात शिवसंकर को उपासना गर्ण होंच विपलाद रिशिले शिवजी को उपासना गर्ण भो शिवजी शिले बन्न वो बर्दान मागनोश विपलाद बन्दा पुरभू मला इसतो बरदान दिनोश कि मैंले जन्मिने बित्तिके मेरा मेरी आमाले मला इच्वडेरा जानाबो मा जन्मिन्नो बंदा पुर्वने पिताले द्यावसान बयो पिताको बने तिस्तो खल्गो कर्म कसेई को परी नहो साड़े साथी सनी का कारण ले गर्दा इसतो भाको रच बने सोड़ा बर्षव नपुगे का बाल बाली के हरलाई साड़े साथी सनी ले कईली पने नसाता आउश सोर वर्ष वन्दा पुर्व साड़े साथी को प्रकोप न पुरुष को नहीं पने मानवलाई मयो बर्दान चाहंचो तपई बाटा बने रागा कि पिपलाद ले बर्दान मांगनोगा है कि घुःट के बहुते वह बичноकर भी बर्दान दिना हनारगा साथी सनी को पालो ता आउँचा तड़ साड़े साथी सनी ले प्रभाव पार देन सुर वर्ष वंदा मुनी का बालवाले का त्यों मा बर्दान दिन्च ती मिलाई भनेरा विप्पलाद रिशिलाई त्यों बर्दान दिनवाई राजपनी गादी स्चा गालवस्चाइब पिप्पलादी महामुनी सनी सरकृताम पीडाम नासयंती स्मरितास्त्रयाः जल्ले गादी गालवर पिपलाद इतिन्जाना रिशिहर को नाम कसेईले लिन्च वने उल्लाई साडे साथी सनीले कईले पने प्रभाप पारदैना प्रकोप पारदैना गादी गालवर पिपलाद इतिन्यना रिशी हेरुको नाम लिने वाला बेक्ती लाइश्वनी प्रकोपले धेरे पिडा दिरैना ग्रह शांती भाईरा जांचा बनिये कुछा देवी भागवत्मा पनी यो प्रसंग बढ़नन चाए शिवा महापुराण मा पनी प्रसंग दार दांगो तिने पिपलाद रिशी हुर्खंद ई जानवो उता देवताहरले हडडी लेर गए रदी द अरिसी को तेसे वाट अंच्थर बनाए अंच्थर बनाए रही द मैधान मा गए देवताहरो युद्दद चलन लाग्यों युद्द चल्दी गर्दा ते अंच्तर प्रहार गरे ब्रित्राशुर्गो घ्ठी थेलो त्यों सजन्त आस्त्र द्वार एक बर्षको समय लागयो ब्रित्राशुर्गो घ्ठी सीननु लग्यों सब्दुमकब hors सब्दों मेल सक शें़ोगर जब यता अस्त्र द्वार आपनों घ्ठी सधन भिई रहे हो तित्ती किरे बृत्रासुर दैत्याले त्यू युद्ध मैदानमा आकास्तिर दिष्टि लगाए रा भगवान लाई पकारे गरे देखे रा बृत्रासुर लाई भगवान ने अरीगो दर्शन भयो शजन्युद्ध मैदान यह अचम्म को कुड़ा छया नुशा दैत्यलाई युद्ध मैदानमा भगवान को दर्शन्वयो आकास्तिर दिष्टिगर्दे व्रित्राशर्वन्जं अहम हरे तवपा दैकमोला दासानो दासो भविताश्मिभोया मनस्मरिता शुपतिर गुणामस्ति गृणी तवा कर्मकरो तुकाया अहम हरे तवपा दैकमोला हा ये हरे मत तपैंको चरण समक्षया आउना चाहां चवा तर मा अईलेनी तपैंको चरण समक्षया आउने लायक मा चोईना मा अईलेनी तपैंको चरण समक्षया आउना चाहां चोईना हजुर को भक्तको भक्तको पनी भक्तको मा चरण समाईरा विस्तारे विस्तारे मा हजुर समक्षया आउना चाहां चोईना ये हरे मलाई अजुर ले स्विकार गर्दिनो हला है किने कि मा हजुर को भक्त बनना चाहां चोईना दाशानो दाशो भवितास में भोया मेरो मन लाई हजुर का चरण मा मन लाई समर्पन गरी हालने छेमता मसंग चाईना मा हजुर का भक्त को पनी भक्त को भक्त को चरण मा मन लगाईरा ती भक्त को मध्यमदारा मा हजुर का चरण मा आऊना चाहन चुप्राव ब्रित्राशुर्वंजन अजात पक्षा इवमातरं खगा स्तन्यम् यथाबचतराचोदारता प्रियम् प्रियेव विशतम् विशन्ना मनोरविंदाक्ष दद्रेक्षतेत्वाँ उनिभन्षन हे प्रभुहे गोविंदा तपाई को मा प्रतिक्षा गरीर बशी रहनेचो मा हजुर को प्रतिक्षा निरंतर गरी रहनेचो हे गोविंदा कशेरी उदारण देर बताऊंचन भर्खरे अंडा बाट निकलियेको पक्षी को बच्चा चा गुणमा भर्खर अंडा फुटेर निकलियेको चा जसका पकेटा पनी पलाएका चाईनन रती भर्खर जन्मियों को बच्चा त्यो चरागी आमा चारो खोजन भनेर कतै जानो भाईगो छा अनि तयो गूण मा बसेगो तयो चरागो बच्चा चुँ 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 गरदी कराउ दैי मुख आँ गरदी अमाले कतिके रा खाने कुरा लियरा आउक भला मलाई पने बर आउकु भूक भले तैणोला गविंद अनिभन्दशन जशरी एउटी गोव माता भर्खरी ब्याय की गाईशन घरमा तो भर्खर जन्मीको तो गाईको बाचो गोठमा बादेको छ उनकी आमा गोव माता चर्ण भनेदा घास्थाना जंगल गाईगी जन्द बेलुका शांज पर्ण लागयो दिन भरी केई खाको छाईना तो गोठमा बादेको बाचाले अनि बेलु का साजमा जशेरी आमा कतीखेरा आयरा मलाई दुद दिनों हुँचा दुद चुशेरा मेरो पेट भरों भनेरा त्यो गोठामा बादे को त्यो बाचो जशेरी बाँ गड़ेरा खणाऊंचा आमा को प्रतिक्ष्या गरी रहे को हुँचा प्रभू आमा को आशा गरी को हुँचा उल्ले तिस्ती प्रकारले मौपनी हजुर को आशा गरी रबसे को हुचा मलाई आयर दर्शं दिनों हुचे प्रभू अनि कुने धर्म पत्नी को पती विदेश गहे का हुँचा कुने धर्म पत्नी को पती बिदेश गये का हुनचन। बिदेश गये का पती लाई जसेरी उनले हर पल हर क्षण याद गरी की हुनचे। घर मा बशे रहे वड़ी धर्म पत्नी ले। पति को भित्तामा टांशे को फोटो देखता आखा बाता आशु आउंसा ते तिखेरा पति को फोटो हेरेरा पति को फोटोला रिदायमा लगाएरा जसेरी रुण्चिन एवटी पति को यादमा एवडी धर्मपतनी बाईरा दोईलामा बसेरा बाता तिरा हेर्दा कशे का पति पतनी जोडी मिले र बजार तिरा जांदी गरहे को उथे भड bourशो आइर्बंदी गरहे को देखता अपनी तुलाउना मन लाख सते तिखे रहा आपना पती को याद ले सताउसा एउटी धर्म पत्निला जशरी खाने बिलामा याद आउसा कते जाने बिलामा याद आउसा हर पल जशरी पती को याद गरी रहा आपनो समयला बेतिर गरी रहेगी होंसे कईले आऊन होंचा वला पती भनेर प्रतिको पतिको आगमन को प्रतिक्षा गरिदा जसरी तुलू तुलू तुलाई रहे की होंचें प्रभू मोपनी हजुर को दर्शन का लागी तेशे गरी तडपी रहे को स्प्रभू आयरा मला धर्शन दिन वला ये भगवन भनेरा बृत्राशर दैतेले युद्ध मैदान मा बाटा भगवान को ध्यान गर्षन प्रतिक्षा गर्षन सजन परमात्मा को चिंतन गरी रहे काशन अम्झे भगवान को श्मरण गरी रहे काशन जय राधे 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 जय श्याम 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 श्यामा तिम्रो पाऊ मा हर दम मेरो भतिन छूटो स्याम कालो हटाए ज्यान दिलाओ हे प्रभु मेरो खनशाओ आहे प्रभु मेरो खनशाओ तिम्रो पाऊ मा हर दम मेरो तिम्रो पाऊ मा हर दम मेरो जय राधे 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 जय श्याम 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 जै रादे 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 जै शाम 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 कर बादे जै बादे जैsht धोप सुगन्दित के मचड़ाओं चन्दन बनाति मिला धोप सुगन्दित के मचड़ाओं चन्दन बनाति मिला चंपक कुना कुना फूल चड़ाओं चंपक कुना कुना फूल चड़ाओं अमधुबन नई ति मिलाओं आमधुबन नई ति मिलाओं तिम्रो पाओं मां हर दम में रो तिम्रो पाओं मां हर दम में रो जै राधी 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 जै शाम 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 जै राधी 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 जै शाम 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 खाले हाथ तनी आये प्रभु मां मनमंदिर मा सजाए खाले हाथ तनी आये प्रभु मां मनमंदिर मा सजाए भजन सकू प्रभु नाम सदानै भजन सकू प्रभु नाम सदानै तिम्मे तन मन लगाई तिम्मे तन मन लगाई तिम्रो पाउमा हर दम मेरो भक्ति न छोटो स्याम कालो हटाए ज्यान दिलाओ हे प्रभु मेरो खनशाओ आहे प्रभु मेरो खनशाओ तिम्रो पाउमा हर दम मेरो जै राधि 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 जै शाम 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 आटी रादी रादे जैशा मशामाँ, है रादे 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 जैशा मशामाँ राधा-किष्ण भगवान को जैःवू बित्ता सुल्य युद्ध मैदान बाचा भगवान को स्मरण गरे सजन अनि त्यों अस्त्र द्वारा उसको शीर छेदन भयो छेदन भय पसे उसका शरीर बाट दिप्य ज्योती आत्मा प्रकट भयो त्यों आत्मा गैरा परमात्मा भगवान का चरण मा बिलिन भयो राजा परिक्षित्रे शुकदेप जिस्वागा प्रश्ण गर्नोंचा गुरुदेव रधस्तमा सभावश्या ब्रह्मन बृत्रश्या पाप्मनहा गुरुदेव मला येवडा कुर्या बड़ा अचम्मा लाग्या युद्ध मैदानमा ता मैंचे तमगुणी बने को हुँँचा कुरोद, रिश, राग, द्वेश, लीर, बशेको हुँचा युद्ध मैदानमा जादा मैंचे तर युद्ध मैदानमा पने ब्रित्राशुर दैत्यलाई भगवान को याद आयो भंदा बड़ा अचम्मा लाग्यो युद्ध तेशे आये को हुई न हला गुरुदेव कारण कियो बंदा शुकदेव जी भन्नोंचा परिक्षिद ब्रित्राशुर लाई तेशे युद्ध मैदानमा भगवान को याद आयो को है न ब्रित्राशुर तैत्य पुर्व जन्ममा चित्रकेतु नामगरिय का राजा थी चित्रकेतु राजा का धरे ओड़ी पत्नी हरु थे ती धेरई पत्नी मद्धेमा यवटिको नाम ते क्रितद्धिती, तड़ कुनीष पत्नी द्वारापनी संतान भाइनन संतान नभई बची अंगीरा नामगरीयेकर रिशिलाई, भलाएर यज्जचारिया बनाएर और अणि यज्जबाट अविशिक्त यवटा फ्हल, पुत्र जन्मियों तरह ती जठी रानी का गर्वदार संतान जन्मिने बित्तिकई राजा को मन जठी रानी प्रतिमात्री मन भावना विचार जागरेत भयो अरु रानी हेर को वास्ता बंद होना छाड़यो बनेरा सवतेनी डाहा का कारण ले गर्दा अरु रानी हेर ले विचार गरे अचल राजाले हमेरो हम्रो वास्ता गर्ना छोड़न भयो हमेला माया गर्ना छोड़न भुक्कीना भन्दा त्यो बालक का कारण ले गर्दा तेसे कारण ले गरदा अब यो हम्रो मायामा प्रेम्मा अडचन बन्छा बने यल्लाई छोड़नों होदाईना बने रा शेवी का शेवा गर्थिन त्यों बालक को शेवी का कोठा बाट बाईर निकले को मौका बनाए रा सवताहर ले लगेदा बीस खाई दे त्यों बालक लाई लाई बीस खाई दे बालक को मौका बाईर निकले चन बिशका कारण ले गरदा त्यों बालक को शरी निलो भागो ज़ा ती सेवी का एक्षिन मा आयरे हर दा बालक मरी रहेगो चा रुन लागेन राजा ले सुन्न भो राजा ले बड़ा पेड़ा भै। राजा आपना मृत्र पुत्र लाई उठाउंदे रिदे मा लगाउंदे बार बार रोन होंचा ते दिखे रहां। किनकी ग्रियस्त जीवनमा संतान भियोग भन्दा ठुलो पेड़ा अरुकुने पने चैना सजन। किनकी ग्रियस्त जीवनमा संतान भियोग भयो भने त्यामंदा ठुलो पेड़ा अरुकुने पने हो दैना। कि राजा कूपनी बड़ा दुखमय अवस्ता आयो। कि राजा रोन होंचा रानी जठी रानी अरु रानी हो पनी हमेले रोय जहीं गईरोना भनेता फेरी संका होंचा भनेरा रोय जहीं गर्शन अरु रानी हो पनी। कि रिशी ले अंगीरा रिशी रा नाराजी आय भून भाया जा। नारज जी आये को देखे दा रिशी आये को देखे दा प्रणाम गरे। अनि तपई कामा आयरा यग्या गरावने गुरु मों अंगिरा ओहो गुरुदेव भाजुर धन्ना उन्न वो अनि वाँची बंदावां ब्रह्मा पुत्र नारद नारद जिलाई पनिपणाम गरनोंच गुरुदेव तपईले दिएको कृपा द्वारा अशिरवाद द्वारा संतान भायगो थो यग्या द्वारा इर्नोस्ना आज़ा संतान मर्यो संतान चय नावएsub vidéo दोनियामा मलै जशेरी भायबनी मेरो संतान चाइओ जो गुरुदेव अंगिराले बनना भो माभा मरे को लाई को सेरी संतान जीवित गरावनों तिमी लाई तिम्रा लागे मुदा ही ने संभाव चाहिना मालाई जसेरी भाय पनी मेरो संतान चाहियो चाहियो चाय यो मलाईशा नारज जिले बनन मा दिन्छो तीमी लाए पत्र है मा यो मरि जो चौराला उठाए दिन्छो गुरुदेव लूना तेसो गर्नों भायवं दा मेरो अहो भाग्या मा उठाए दिन्छो तीमी उने उशैज़े का कुच्राकानि का रहा goat नारजजिले गायरे इतो मंत्र तंत्र प्रयों गरिर अविशिक्त गर्दिन वो त्यो मरी को बालक जुरुका उठियो बालक उठिने वित्तिकाई राजा खुशी हुनबो तवडीर जानबो नारजजिले अविशिक्त गर्दिने विशिक्त गर्दिने उठियो अरो बन कि न रू नंग अल्य रुनो यो गानेव क्या यो यहर्ष तो। तो बालक ले बने तबैं मेरो पिता हुईने ना… अरो डीकिक अहे हैं कि तिस्icação मेरो छतीजी वे को मेंुस मरि नियुकहा रुandमी मैं मातरो पितरो वावान तपैं मेरो कुन जन्म को पिता होता है तपैं कुन जन्म को पिता हो मेरो मैं लेता जन्म कति लियें लियें कति खेरा भेडो बने रा जन्म आ थे ते खेरा बनी माता पिता थे मेरा पति खेरे बाखरो बने ते खेरे बने कुकर शुकर भेडा बाखरा भाईशी जीव जन्तू बंदई बंदई इस ते खेरे बने माता पिता थिये अईले बने माता पिता बने तब ए खुण जन्मगो माता पिता होता मेरो तेती भन्ने वित्ति गई राजा छक्क पर्णवा तबाई मेरो माता पिता होई ना माता पिता दा कदी जन कदी जन्न मेरा असकसलाई ज्यान दाखेरे सक्नमेले बनेरो त्यों बालक ले तेती भन्ने वित्ति गई राजा छक्क पर्णवा मजी मेरो छोरो भनेरा, मरो भनेरा रुंचु बिलवना गर्शु तरा, उची बंचा तपै मेरो पिता हुईन वंचा उठेरा, राजालाय बैराग्य भयो गुरुदेव, यो संसाल जल्लाय म आपनो मांत्नी, त्यो मेरो ता आपनो हईना रकुदे नोर्श, मैंचे ला बैराग्य 10 रिंघ्र। आापनो प्रिय अधोवाट मन नमोडी कन बैराग्य हो देने जल्ला अफुले अधिक माया गरींचा yesterday माया गरीए गय्क्ती दे मेंचे जुन दिनों दोका दीन चा मन मोडींचा और मैंगे बैराग्य्कर्ण राजा बन्म गैर भजन गर्न लागनवो भगवान संकर्षण प्रकट भैरावनवो संकर्षण भगवान को चित्र केतु राजाले स्थुति गर्नोंच अजित जितह सममति विही सादो भेर भवान विजितास्ते विवजदा मकाम आत्म नाम्यह आत्म दोति करुण तब भी वभवा खलो भगवन जगदु दयस्थिति लयादीनी विश्वस्ति जस्ते साम्साह अजित जितह है प्रभो न जितह के नापी प्रकारेना इती अजितह हजुर इस्तो हुनोंच उस्तो हुनोंच भनेर हजुर का बारेमा बढनन गर्नबनिशकिदेन हजुर अजित हुनोंच अभिनाशी हुनोंच शक्षत परभ्रम्म हुनोंच इस्ता भगवानलाई मप्रणाम गर्शु बनेर स्तुति गर्नबो भगवानले भक्तिको आशेरवात दिनबो अनि यहुड़ा बिमान पनी दिनबो चित्रकेतु राजाले ति मिलाई बैराजय भागोच यह विमानमा चड़े रागमि राणो ति मिलाई आनन्द होने अच्छा मेरो भक्तिकरनौ विमान दिनबो चित्रकेतु राजा तै विमानमा चड़े राजाट गम्दय हुनों तो एक दिन अकासमार्गमा गम्दय हर्दा भगवान संकर्र माता पार्वती यहुटा बनमा एकंतमा भस्चन भाकोरच चित्रकेतुले माती बाट देखनों भाई चित्रकेतुले दसा लागे उनले भने हिरन विश्व ब्रह्मान्दको नायक शिवा भैर पनी आपनी पत्नीला काखमा राखेर बशेकुछ यो शिवा भन भगवान महादेप्रतीत कुद्रिष्टी राखेर तिस्तो बोली द्वारा कटाक्ष्य करे भगवान संकर्लाइता थाचा भगवान संकर्षण को भक्त हो मैं ले क्या भन्न हो दैना भक्त हो मपनी वांको भक्त हो पनी हमी गुरुदाई गुरु भाई म क्या भन्दी ना ब तो बद्ध ची राक्षिश दस्त रसा ते शेलिए आसुरम याई दुर्मते तो इनले असुर योनिल्या प्राप्त गर्न पार्नेश असुर बनेश असुर में श्राप देनुवों या तिनी में पारवती काहरा चुछ नुदू गरण ले गरद है उनी भृत्राश्र दैत्य बनेरा तुस्टा प्रजापति का यग्यावाटा प्रकट भहेरा आएक थे पुर्व जन्मा का चित्रकेतु राजा पार्वती का श्राप का कारण ले गरन दिस्तों भाईकु थे हो पुर्वा जन्मा मा भगवान को भजन गरी को प्रभाब उनी मा भैकाले मरने बिलामा पनी युद्ध मैदान मा भगवान को याद आएको थे अ बृत्राश्वर दैत्य लाए कारण थे हो रा मानबले गरिगो सतकर्म कैली पनी खेरा जादेईना आपुले गरिगो धर्मा पुण्य कर्म सतकर्म कैली पनी खेरा जादेईना तेले जन्म जन्मान तर्मा उर्जा थपी रहंचा उसको विकास करी रहे कोँचा बने र अत्यंत सुन्द र पावन प्रसंग सस्टशकंद को कथा र अगाडी दिती द्वारा उलनपचास मरुद्गन हेरुको प्राकट्य र पुम्शवन ब्रत को संक्षेपिदी बनन गर्दै भागवत का सस्टशकंद का उन नाई सद्याय परिंतगा कथा पोड़ना सप्तमस्कंद प्रारं महुँचा भक्तवसल भगवान गो राजा परिक्षितले शुका देवजी संगा प्रश्न गर्नोंचा समा प्रिया सुरिद ब्रह्मन भूतानां भगवान सयं इंद्रश्यार्थे कथं तैत्या अवधेद्विसमो यथा गुरुदेव अजुले प्रसंग हरु दे शुनाओन भो अजुले सुनाये का कथा हरु मस्वनी राकोच गुरुजी तर मैंले यवडा कुडा अईले समन बुद्न सके नहीं यो दैट्यार देवता जबाज भगडागर सन्नी अनि देवता हरु भगवान का सरण मा जान्चन भगवान ले आयरा दै मैंतरी गरी को प्रसंग सुनना पाइन चा तर आजसमन भगवान ले देवता हरु गोची बद गर्नवो दैट्यार लाइची बचाउन भयो बनने कथा प्रसंग जी कहीं पनी सुनना पाइन दे ननी गुरुजी यस्तो किना किना यस्तो भागवदा गुरुजी भनेरा प्रिक्षिते प्रस्ण गर्नों किना की भगवान का नजर माता दैट्या देवता यक्षया गंदर्वा किनार नागा मानव दानव सबी उतिकेई उनने था बगवान का संतान उन सवै तर बार बड़ भगवान ले दैटेगो बध गर्न होंज देवतालाय मात्रे बचाई रहन होंज यो कारण किना इस्तो किना यात मैले कुरा न पुझे गो हुने पर सा यात भगवान पक्षय पाती हुने पर सा दोलितामे युडा अनि मेरो मैत्री मन को इछा पूरावईना सभी का मनमा एस्तो भावना आवना सक्षा बनेर प्रश्णगर्ण भयो शुकदेव जिभन्नों चाहे परिक्षित जसेरी तिमीने कुराब जयोना तेसे गरी एक्षोटी युदिस्थिर राजाले पनी कुराबद्न भयोना युदिस्थिर ले पनी नारजजी सग तेई प्रश्णगर्ण भयो थे हो पांडबेले राजश्वय यग्या गरे राजश्वय यग्यमा कसेगो अग्रपुजा गरने बिदान होंचा पहिलो पुजा कश्को पुजा गरने दा वन्दा किष्ण को पईली पुजा गरने वन्दे निर्णै बायो सहदेवले वन्दो वो किष्णले लियायर सिंगासनमा राखेरा किष्णको प्रथम पुजा अग्रपुजा गर देदे पांड़ा वेले तेती घिरे शिशुपाल नाम गरिएगो दैते बनी गएगो दियो शिशुपाल ले भगवान किष्णा लाई एक्षाई एक्चोटी गाली गरे गाली गरने वित्ति गई भगवान किष्णा ले सुधरसन चक्र द्वारा शिशुपाल दाइत्यको शीर छेदन गर दिनवो तर त्यो शिशुपाल का शरीर बाट का दिप्य जोती आतमा प्रकट भयो त्यो आतमा गएड़ भगवान किष्ण का चरण मा बिलिन भयो शिशुपाल को मोक्ष भयो त्यों कुड़ा युदिष्ठीर ले पनी देखे रहानों वाईवदियो युदिष्ठीर ले नारद जिला सोद्नवो नारद गुरुदेव मला अचम मला लागे यो शिशुपाल ले भगवान संगा जती खेर पनी द्वेश करी रहे अउनले भर्कार वाणीट एक्षे एकचोटी गाली गरे तर इनको आत्मा जी भगवान में गाई रहे बिलिन भयो इनको मक्ष भयो बने के गाली गरदा बनीता पारत अरिन्दो रसनीता मक्ष प्रेमै गरि रहनों परनेता होईना रशा भगवान श भाणीश गा यह तर भजन गरने तरीका अलग होला देवता हर ले भगवान से प्रेम गर्शन दैटे हर ले द्वेश कर्शन तर देवताले बन्दा दैटे हरु ले भगवान को नाम ची धेरे लिने गर्शन किना बंदा अजुरेला थाचा ब्यवारी कुरा मित्र को बंदा सत्रु को याद जैले पनी मांचेलाई धरे आउने गरचा मित्र को याद कईले काई आउचा वला तरह सत्रु को याद मांचेलाई बार बार आई रहनचा रिशुटे को मन्षे को नाम दिन मा कदी जटी लिनोंच अला बनने उस्ता कदी जटी हो कदी जटी उसको छाया अपनी यहरना चाय देईने मन्षे ले मित्र विर्षिन छा तरह सत्रू कईले विर्षिन देई देईना विश्व का जुने कुनामा गए बनी उल्ले आपनो सत्रु विर्षे दैरा देवताहरले भगवान संगा प्रेम गर्षन दैतियले देश गर्षन तर देवताले बंदा दैतियले भगवान को नाम देरे लेंच तो किष्णे लाई इत्यो राम लाई इत्यो नारेन लाई बेटना पाये देखी मैले जाने आथेओ बने रने जती खेरी भगवान की खोजी गरी रहेगा उन्चन दैतेहर ले अवा जल्ले भगवान को नाम ज्यादा लिन्च उसका पाप ना सुन्चन अगी अजा मिल उपाख्यान मा सुन्चन अगी द्वेश भावले बने भगवान को नाम ज्यादा लिन्च बने उसका पाप ना सुन्चन अब दैतेहर ले भगवान को नाम लिंचन ते सहीले उनियर का पापना सुन्चन भगवान ले स्वयम आये रा ती दैतेहर को आपने हात ले उद्धार गरे रा बद गरे रा उनियर ले मुक्षय प्रदान करना उंचा जसको भगवान का हात वाट मृत्य होंचा उसको दुर्गति कहले पनी हो दैना उसको सद्गति होंचा भगवान का हात वाट जजसको मृत्य वयो उसके सद्गति पायो हजुरेले कौंख्ष नरगयो रावन नरगयो वनने सुन्व आजगाई चाहिना कईली नादे नंजसको भगवान का हात वाट अम्रित्य होंचा उसको जयले पने सद्गति होंचा मक्षय होंचा अवस्च्य होंचा चसे कारण ले गर्दा दैत्य हरो द्वेश गर्षन तरपनी उनेर ले भजन गर्णे तरीका हो सजन गोप्या कामा अध्भयात कंशाद यथा चाहिद्या दयोंडे पा गोपिनी हर ले कामा नाले भजन गर्षन भगवान को किष्ण मेरा घर मा आई दे होंच्यों नौनी चरे रखाई दे होंच्यों किष्णाला हतमा डंडाली रखेदना पाए मलाई बड़ा अनन्दा होंथे गोपिनीर गोभावना तेस्तो चाहिद्या अनि भयात कंशाद कंशाद कंशाले डराए रा भजन गर्षन भगवान को सुनिया दियो कालो चीज देखने होदाई न दियो अगी डराया आलते होंच्यों कालो चीज देखने वित्ति गई अगी डराऊंथे वते यो किष्णा दा होईना अलानी बंदे भयवित्वाई आलते जित्ती सारो डराऊंथे कंशाले दानी किष्णा का डरले तेलमा जीर बेखर बन्योरны